नमस्कार, आप सभी लोगों का मैं अपने YouTube channel truth of astro life पे स्वागत करता हूं। आज विचार करेंगे कर्णवेध और अन्नप्राशन मुहूर्त का। हमारे हिंदू शास्त्र में प्रत्येक शुभ कार्य के लिए मुहूर्त का विचार किया जाता है और मुहूर्त प्रकरण में प्रत्येक मुहूर्त के लिए नक्षत्र, लग्न, दिन, तिथि, योग इत्यादि के बारे में बताया गया है। तो सर्वप्रथम पंचांग से मुहूर्त का चयन करें और उस मुहूर्त में ये देखें कि नक्षत्र, योग, लग्न का समय क्या है। कई बार ऐसा होता है कि मुहूर्त का चयन करने के बाद देखते हैं कि नक्षत्र रात्रि में प्रवेश कर रहा है और कार्य दिन में करना है। तो इन सभी के लिए प्रत्येक मुहूर्त का नक्षत्र, योग, लग्न इत्यादि का समय जानना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि आज के समय में लोग इंटरनेट के माध्यम से भी मुहूर्त का चयन कर लेते हैं। तो आइए सर्वप्रथम कर्णवेध मुहूर्त के बारे में जानते हैं। इसे कर्ण छेदन और प्रयोजन के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके लिए जो नक्षत्र शुभ है उस नक्षत्र के बारे में जानते हैं। तो श्रवण, धनिष्ठा, पुनर्वसु, पुष्य, अनुराधा, हस्त, तीनों उत्तरा यानी उत्तरा भाद्रपद, उत्तराषाढ़ा और उत्तरा फाल्गुनी, और पूर्वा फाल्गुनी, रोहिणी, मृगशिरा, मूल, रेवती और अश्विनी, इन्हीं नक्षत्रों में ये शुभ कार्य करना चाहिए। दूसरा शुभ दिन है सोमवार, बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार। शुभ लग्न है मिथुन, कन्या, धनु, मीन और कुंभ। समवर्ष में इस शुभ कार्य को नहीं करना चाहिए। चैत्र मास, पौष मास और हरिशयनी एकादशी से देव उत्थान एकादशी तक, यानी आषाढ़ शुक्ल पक्ष एकादशी से कार्तिक शुक्ल पक्ष एकादशी तक ये शुभ कार्य नहीं करें, इन महीनों का त्याग करें। अब आइए annaprasana muhurat के बारे में जानते हैं। बच्चा जब जन्म लेता है तो सर्वप्रथम अन्न खिलाने के लिए जो मुहूर्त होता है उसे annaprasana muhurat कहते हैं। तो इसके लिए कहा गया है कि तीनों पूर्वा यानी पूर्वा फाल्गुनी, पूर्वा भाद्रपद, पूर्वाषाढ़ा और अश्लेषा, आद्रा, शतभिषा और भरणी, ये अशुभ नक्षत्र कहे गए हैं। इन नक्षत्रों का त्याग करें। इन नक्षत्रों को छोड़कर बाकी सभी नक्षत्र जो है इस कार्य के लिए शुभ कहे गए हैं। अशुभ दिन है मंगलवार और शनिवार। अशुभ तिथि है प्रतिपदा, चतुर्थी, षष्ठी, नवमी, एकादशी, चतुर्दशी और अमावस्या। इन तिथियों में ये शुभ कार्य नहीं करें। शुभ लग्न है वृषभ लग्न, मिथुन लग्न, कन्या लग्न और मीन लग्न। पक्ष में शुक्ल पक्ष, और योग शुभ हो, चंद्रमा चार आठ बारह में नहीं हो और जन्म से छठे और आठवें महीने में बालक का और पाँचवें महीने में कन्या का अन्नप्राशन शुभ माना गया है। कोई भी शुभ कार्य हो उसमें रिक्ता तिथि का चयन नहीं करना चाहिए। अशुभ भद्रा होता है कुंभ, मीन, वृश्चिक और सिंह राशि में जब भद्रा हो तो उस समय शुभ कार्य नहीं करें। भद्रा के ऊपर वीडियो बना हुआ है, वो जाकर के आप आई बटन में देख सकते हैं। राहु काल में कोई शुभ कार्य नहीं करें। अशुभ चंद्रमा यानी राशि से चार आठ बारह में चंद्रमा हो तो कोई शुभ कार्य नहीं करें और अशुभ योग हो तो उसका भी त्याग करें। कई पंचांग के मुहूर्त में अंतर आ जाता है, लेकिन इन बातों का मुहूर्त में विशेष ध्यान रखें। आज के लिए इतना ही, आगे और मुहूर्त के बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।